हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, bharat gyanakshar के चैनल पर हमने अनसंग हीरोज़ की सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें हम ऐसे अनसंग हीरोज़ के बारे में आपको बताएंगे जिनके बारे में लोगों को बहुत कम जानकारी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे ही एक अनसंग हीरो की जिनका नाम है kunwar singh। ये वही महान kunwar singh हैं जिन्होंने 80 साल की उम्र में भी न केवल अंग्रेज़ों के खिलाफ युद्ध का बिगुल बजाया था, बल्कि कई युद्धों में अंग्रेज़ों को परास्त भी किया था। तो चलिए हम आपको इनके बारे में विस्तार से बताएं। kunwar singh का पूरा नाम Babu Kunwar Singh था। उनका जन्म सन 1777 में Bihar के शाहाबाद के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में एक प्रसिद्ध शासक भोज के वंशजों में हुआ था। उनके पिता का नाम बाबू साहिबजादा सिंह और माता का नाम पंचरत्न कुंवर था। kunwar singh के छोटे भाई अमर सिंह, दयालु सिंह और राजपति सिंह थे। उन्होंने अपना बचपन आम बच्चों की तरह नहीं बिताया। बचपन से उन्होंने खेलने कूदने की बजाय घुड़सवारी, निशानेबाजी और तलवारबाजी सीखने में अपना समय व्यतीत किया और इन सब के साथ ही उन्होंने मार्शल आर्ट्स भी सीखा। ऐसा कहा जाता है कि जिला शाहबाद की कीमती और अति विशाल जागीरें उन्हीं के नाम थी। वे अपने गांव में बहुत लोकप्रिय थे, साथ ही अंग्रेजी हुकूमत में उनकी अच्छी पैठ थी। 1857 के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान Babu Kunwar Singh ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने हिंदू और मुसलमान को एकजुट कर अंग्रेजों को भारत से भगाने के लिए कदम बढ़ाया। उस समय मंगल पांडे की बहादुरी ने सारे देश को अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा कर दिया था। तब Babu Kunwar Singh ने भारतीय सेना का नेतृत्व किया। उन्होंने 27 अप्रैल 1857 को दानापुर के सिपाहियों, भोजपुरी जवानों और अन्य साथियों के साथ मिलकर आरा नगर पर कब्जा जमा लिया था। इस तरह से उन्होंने आरा के जेल तोड़कर कैदियों को मुक्ति दिलाने और खजाने पर कब्जा करने का अभियान शुरू किया। kunwar singh ने दूसरा मोर्चा बीबीगंज में खोला, जहां उन्होंने 2 अगस्त 1857 को अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे। जब अंग्रेजी फौज ने आरा पर हमला करने की कोशिश की तो बीबीगंज और बिहिया के जंगलों में घमासान युद्ध हुआ। सभी बहादुर स्वतंत्रता सेनानी जगदीशपुर की ओर बढ़ चले। जगदीशपुर पर अंग्रेजों ने भयंकर गोलाबारी कर दी थी। घायल लोगों तक को उन्होंने बेरहमी से फांसी पर लटका दिया और सभी महल और दुर्ग खंडर कर दिए थे।
उस युद्ध में kunwar singh भले ही पराजित हुए हों, लेकिन अंग्रेजों को खत्म करने का उनका जज्बा ज्यों का त्यों ही था। सितंबर अठारह सौ सत्तावन में kunwar singh रीवा की ओर चल दिए, जहां उनकी मुलाकात नाना साहिब से हुई और वे एक और जंग की शुरुआत करने बांदा के कालपी पहुंचे। लेकिन सर कॉलिन के हाथों तात्या की हार सुनने के बाद kunwar singh ने कालपी ना जाने का फैसला किया और लखनऊ पहुंच गए। इस बीच Babu Kunwar Singh रामगढ़ के बहादुर सिपाहियों के साथ बांदा, रीवा, आजमगढ़, बनारस, बलिया, गाजीपुर एवं गोरखपुर में विप्लव के नगाड़े बजाते रहे। लेकिन kunwar singh की यह विजयी गाथा कुछ ही दिनों तक रही, जिसके बाद अंग्रेजों ने लखनऊ पर फिर से हमला कर आजमगढ़ को भी अपनी हिरासत में ले लिया। इस बीच kunwar singh Bihar की ओर लौट रहे थे। जब वे जगदीशपुर जाने के लिए गंगा पार कर रहे थे, तभी अचानक से एक अंग्रेजी गोली उनकी बाह में आ लगी और जहर फैलने से रोकने के लिए kunwar singh ने वहीं उसी वक्त तलवार से अपनी बाह काट कर नदी में प्रवाहित कर दी। फिर वे अपनी सेना के साथ जंगलों की ओर चल पड़े। अंग्रेजी सेना को पराजित कर 23 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को जगदीशपुर आए। उस समय वे बहुत बुरी तरह घायल थे और उनकी परिस्थिति काफी गंभीर थी। आइए अब हम जानते हैं कि 23 अप्रैल को विजयोत्सव मनाने का हमारा क्या उद्देश्य है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के इस महान नायक ने आखिरकार अदम्य वीरता और साहस का प्रदर्शन करते हुए 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को दम तोड़ दिया, जिसके बाद हर वर्ष 23 अप्रैल को बाबू वीर कुंवर सिंह ने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत और अपने देश के प्रति बलिदान को उनकी याद में विजयोत्सव के समारोह के रूप में मनाया जाता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए नाम और कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर करें।